Hello friends, welcome to my channel IGNOU assignment Guru. So आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप सभी के बीएजी के स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने भी एडमिशन लिया है अपना जुलाई 2023 सेशन में, उन सभी को अपने क्वेश्चन पेपर्स जो है असाइनमेंट के कहाँ से मिलेंगे, कहाँ से डाउनलोड करने होंगे, कहाँ पे सबमिट करने होंगे और किस डेट तक उनको सबमिट करने होंगे, कंप्लीट इस वीडियो में हम उसके बारे में बात करने वाले हैं। सो मेक श्योर इस वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखिएगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले फ्रेंड्स हम बात कर लेते हैं आज के स्पॉन्सर के बारे में, जो कि होने वाला है आपका नीरज बुक्स। इसकी वेबसाइट का लिंक आपको जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, पाँच हज़ार के जो ओपन कर सकते हैं। यहाँ पे जो है आपको अपनी इग्नू की सभी तरह की जो है गाइड बुक्स मिल जाएंगे आपके एग्जाम्स के लिए, जिसपे जो है आपको काफ़ी हेल्प मिलने वाली है अपने एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर करने के लिए। अगर आप यहाँ पे से कोई भी जो है बुक परचेज करते हैं तो आपको जो है उसके एम आर पी पे फिफ्टी परसेंट का जो है डिस्काउंट मिलने वाला है, साथ ही में एक्स्ट्रा टेन परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा आपको अगर आप मेरा code I A G two thousand twenty three का यूज़ करते हैं। तो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ जाके अभी कभी आप चेक कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स देखिए, सबसे पहले हम बात करते हैं आपको असाइनमेंट डाउनलोड करने कहाँ से होंगे अपने बी ए जी प्रोग्राम के लिए। सो देखिए, बी ए जी में अगर आपने एडमिशन ले लिया है तो उसके लिए जो है इग्नू ने सेपरेट लिंक दिया हुआ है आपको, यहाँ पे जाके आप उस लिंक को जो है ओपन कर सकते हैं या फिर डायरेक्ट लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। यहाँ पे आने के बाद देखिए, यहाँ पे आपके ऊपर ही लिखा हुआ है bachelor degree programme B A G C B C S. तो यहाँ पे जाने के बाद देखिए सबसे ऊपर ही आपको लिखा है जुलाई टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री से लेके जनवरी टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर। तो अगर आपने एडमिशन लिया है या फिर री रजिस्ट्रेशन किया है अपना जुलाई टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री में, तो आपको जो है पहले लिंक पे क्लिक करना होगा। इसका डायरेक्ट लिंक भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो यहाँ पे देखिए आपके जो है कंप्लीट असाइनमेंट जो है यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगे। जो भी असाइनमेंट अभी नहीं आया होगा थोड़ा सा आप पेशेंस रखिएगा, उसको भी जो है इस पोर्टल पर अपडेट कर दिया जाएगा। यहीं पे से जो है आपको अपने सभी बी ए जी और बी ए जी ऑनर्स के जितने भी आपके कोर्सेज है सभी के असाइनमेंट जो है यहाँ पे आपको देखने को मिलने वाला है। जैसे कि आप देख भी सकते होंगे यहाँ पे जो है इंग्लिश और हिंदी सभी में जो है यहाँ पे आपके असाइनमेंट दिए गए हैं। तो इजीली जो है आप अपने असाइनमेंट अपने प्रोग्राम वाइज, जैसे कि यहाँ पे देखिए हिस्ट्री का अलग दिया हुआ है, इकोनॉमिक्स का अलग है, पॉलिटिकल साइंस का अलग है, बी ए जी और बी ए जी ऑनर्स के दोनों के अलग है, आप चेक कर सकते हैं। ये आपके बी ए जी ऑनर्स के हैं, ये आपके बी ए जी के है, यहाँ पे भी आप चेक कर सकते हैं, डिसिप्लिन के आपको अलग दिए गए हैं। तो कंप्लीट असाइनमेंट के आपको जो है यहाँ पे बी ए जी का देखने को मिल जाएगा। उसके बाद हम बात करते हैं कि असाइनमेंट की जो है Last Date क्या होंगी, या आपको मान लीजिए अगर आपने कोई और लिंक गलती से ओपन कर लिया तो आपको कैसे पता चलेगा कि असाइनमेंट आपको बनाना है कि नहीं बनाना है। सो देखिए फॉर एग्जांपल के लिए चलिए मैं यही ओपन कर लेता हूँ, इकोनॉमिक्स का एक पेपर जो है ओपन कर लेता हूँ। तो देखिए सबसे पहले ही आपको क्या यहाँ पे फ्रंट पेज पे दी गई है, आपको जो है उस पर ध्यान देना होगा। तो देखिए यहाँ पे क्लियरली मेंशन किया गया है फोर जुलाई टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री, यानी कि जिस भी स्टूडेंट ने जुलाई टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री या फिर जनवरी टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर में एडमिशन लिया है, ये असाइनमेंट जो है उन स्टूडेंट्स के लिए होने वाला है। तो यहीं से ही आपको सबसे पहले तो पता चल जाएगा कि ये असाइनमेंट आप सभी के लिए है या फिर नहीं है। सबसे फ्रंट पेज पे ही आपका लिखा होता है कि असाइनमेंट किन साइकिल के लिए होने वाला है। तो आपको जो है टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री से टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर का असाइनमेंट जो है बना के सबमिट करना होगा। तो देखिए यहाँ पे क्लियरली लिखा हुआ है for July two thousand twenty three admission cycle. उसके बाद अगर आप सेकंड पेज पे जाएंगे तो यहाँ पे भी काफ़ी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपकी लिखी होती है, वो होती है आपकी असाइनमेंट सबमिशन की Last Date एंड साथ ही में आपको असाइनमेंट जो है कहाँ पे सबमिट करना होगा वो भी जो है आपको यहीं मेंशन किया गया है। तो देखिए चलिए मैं थोड़ा जूम करके दिखाता हूँ आपको। देखिए यहीं पे लिखा हुआ है assignment should be submitted to the coordinate coordinator of your स्टडी सेंटर, देखिए साफ साफ लिखा हुआ है कि यहाँ पे जो है आपको अपने स्टडी सेंटर में अपने असाइनमेंट को जो है सबमिट करना होगा। स्केड्यूल जो है आपको नीचे दिया गया है, यहाँ पे जाके आप चेक कर सकते हैं कि आपको तीस अप्रैल तक और जिन भी स्टूडेंट ने एडमिशन लिया है जुलाई 2023 में, तो यहाँ पे आपको लास्ट डेट भी जो है असाइनमेंट के ऊपर ही मेंशन कर दी गई है कि तीस अप्रैल आपकी लास्ट डेट होंगी अगर आपने जुलाई 2023 में एडमिशन लिया है। तो तीस तारीख तक जो है आपको अपने असाइनमेंट सबमिट करने होंगे। नीचे अगर आप आएंगे तो यहाँ पे से आपको जो है कंप्लीट अपना असाइनमेंट शो होगा, जहाँ पे आपकी जो और भी इंफॉर्मेशन लिखी होंगी, जैसे कि आपको आंसर कितने वर्ड्स में लिखना है, कितने मार्क्स का आपका जो है पूरा पूरा असाइनमेंट होने वाला है, कितने मार्क्स के आपके क्वेश्चन होने वाले हैं और क्या क्या चॉइसेस आपको दी गई है, वो कंप्लीट चीज़ें देखिए यहाँ पे भी लिखा हुआ है। टू हंड्रेड फिफ्टी वर्ड्स में आपको आंसर देना है, टेन मार्क्स का जो है आपका एक आंसर होने वाला है। कंप्लीट डिटेल्स यहाँ पे आपको असाइनमेंट की जो देखने को मिल जाएंगी। इस तरह से अगर आप कोई सा भी असाइनमेंट ओपन करते हैं, अब चलिए ये ओपन कर लेते हैं सोशोलॉजी का एक असाइनमेंट। देखिए सेम ही चीज़ यहाँ पे भी दी गई है, सबसे ऊपर आपका एडमिशन साइकिल लिखा हुआ है, नीचे जाएंगे तो आपके यहाँ पे लास्ट डेट देखिए यहाँ पे मेंशन की गई है, तीस अप्रैल आपकी लास्ट डेट होने वाली है। स्टडी सेंटर में जो है आपको अपने असाइनमेंट को सबमिट करना होगा। नीचे आप जाएंगे आपको क्वेश्चन पेपर दिया होगा, इन सभी के आंसर जो है आपको अपने लिख के असाइनमेंट को सबमिट करना होगा। एक चीज़ और ध्यान रखिएगा, आपके असाइनमेंट जो है हर एक कोर्स के हर एक जो भी आपका सब्जेक्ट है उसके अलग असाइनमेंट जो है आपको बना के सबमिट करने होगा। फॉर एग्जांपल के लिए मान लीजिए आपके यहाँ से लेके चलिए बी ए जी का उठा लेते हैं, मान लीजिए आपके इकोनॉमिक्स के चार कोर्सेज है तो आपको चारों के जो है डिफरेंट असाइनमेंट बना के इग्नू के स्टडी सेंटर में जाके जो है अपनी लास्ट डेट से पहले पहले असाइनमेंट को सबमिट करना होगा। आई होप आप सभी को आज की वीडियो समझ आई होंगी। इसका डायरेक्ट लिंक जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, ताकि आप सीधा ये जो है और पेज ओपन कर पाएँ। एक चीज़ का देर से ध्यान रखिएगा, ये उन स्टूडेंट्स के लिए असाइनमेंट होने वाले हैं जो अपना एग्जाम अटैम्प्ट करेंगे जून 2024 में। अगर आपने जुलाई 2023 में एडमिशन लिया था या फिर री रजिस्ट्रेशन किया था या, या फिर किसी कारणवश जो है आप अपने पहले असाइनमेंट सबमिट नहीं कर पाए थे और एग्ज़ाम भी नहीं दे पाए थे, कोई भी रीज़न हो सकता है इन दोनों में से, तो उन सभी स्टूडेंट्स को जो है अभी असाइनमेंट सबमिट करने होंगे जिनका भी एग्ज़ाम जून 2024 में होने वाला है। तो, तो ध्यान रखिएगा ये असाइनमेंट उन सभी के लिए है जिनका एग्ज़ाम जून 2024 में होगा या फिर दिसंबर 2024 में जिनका एग्ज़ाम होने वाला है, उन सभी के लिए असाइनमेंट जो है यहाँ पर आपके दिए गए। अगर कोई और भी आपको डाउट आता है वीडियो के नीचे जो हमसे कमेंट करके या फिर Instagram पे हमसे मैसेज करके पूछ सकते हैं।